हेलो एवरीवन, सभी को मेरा नमस्ते। आज फिर से मैं एक नई वीडियो लेके आई हूँ उत्तराखंड के pariksha vani पे, parmar dynasty of garhwal। कल तक हमने चांद डायनेस्टी ऑफ कुमाऊं के बारे में पढ़ा था, तो आज हम parmar dynasty of garhwal के बारे में पढ़ेंगे। ये गढ़वाल की एक बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध डायनेस्टी है जिसने गढ़वाल को आज जो मतलब जिसने गढ़वाल के बहुत ज़्यादा नए नए स्टेट्स बसाए। इनमें हम कुछ इनके इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स देखेंगे। जितने भी pariksha vani में वन लाइनर्स हैं इस, इस चैप्टर से रिलेटेड हम सारे सारे देखेंगे। जितने भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से रेलिवेंट है वो सारी चीजें हम देखेंगे यहाँ पे। प्लीज आप मेरे साथ बने रहिएगा और इस वीडियो में हम पूरा parmar dynasty of garhwal को कंप्लीट करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। कितने गढ़वाल को गढ़वाल क्यों कहते हैं? इसमें गढ़ नाम है, तो कितने गढ़ थे यहाँ पे? यहाँ पे 52 गढ़ थे। उन 52 गढ़ में से सबसे प्रोमिनेंट गढ़ यानी कि सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण गढ़ कौन सा होता है? चांदपुर गढ़। कौन सा गढ़ सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है? चांदपुर गढ़ इस सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होता है 52 गढ़ में से। इसी चांदपुर गढ़ में से एक किंग थे जिनका नाम था सोनपाल। सोनपाल थे, उनके दामाद थे कनकपाल। उन्होंने ये parmar dynasty का फाउंडेशन रखा था, उन्होंने parmar dynasty की नींव रखी थी गढ़वाल में 688 एडी में। ओके, और ये कनकपाल असलियत में कहाँ के राजा थे? गुजरात देश के राजा थे। जो गुजरात है ना, वहां के लोग ये, ये लोग थे जिन्होंने यहाँ पे आके parmar dynasty का नींव रखा गढ़वाल में। parmar dynasty 688 से 1949 तक रूल करती है गढ़वाल में, और इस दौरान यहाँ के 60, parmar dynasty के 60 राजा हुए जिन्होंने यहाँ पे रूल किया। ओके, किस parmar dynasty, किस परमार रूलर ने आ, सारे गणपतियों को हरा के पर, आ, पूरे गढ़वाल को एक साथ मिलाने का कोशिश किया या फिर पूरे स्टेट को एक साथ मिलाने का कोशिश किया? थर्टी सेवेंथ परमार किंग अजयपाल ने। अजयपाल ने ये कोशिश की कि सारे परमार रूलर्स को उन्होंने हराया और सबको कोशिश किया कि मैं सबको एक साथ लेके चलूंगा। ओके, सो आगे बढ़ते हैं। अजयपाल जो ये रूलर थे किस कल्ट के, किस पंथ के फॉलोअर्स थे? They are the, he is the follower of Gorakhnath Panth. ये गोरखनाथ पंथ के फॉलोअर्स थे। Okay, when where Ajaypal constructed the Rajya Prasad and also established the prestige of Kuldevi Raj Rajeshwari Devi. Raj Rajeshwari Devi का उन्होंने कहाँ पे, कहाँ पे एस्टेब्लिशमेंट किया था उनके प्रेस्टीज का? देवलगढ़ में। देवलगढ़ में उन्होंने अपनी कुलदेवी राज राजेश्वर देवी का क्या बनाया था? मंदिर बनाया था या उनकी स्थापना की थी देवलगढ़ में। अकबर, एम्परर अकबर के समकालीन यानी कि एम्परर अकबर के कंटेम्प्ररी कौन से परमार रूलर थे? Sahajpal. Sahajpal is the Parmar ruler which who is the contemporary of emperor Akbar.
फ्रॉम विच ये नंबर याद करने की आपको ऐसी ज़रूरत नहीं है, मैंने बस एक कंटिन्यूटी के कंटिन्यूटी को मेंटेन करते हुए नंबर्स डाल दिए thirty seven forty second forty third so आपको ये नंबर याद करने की ज़रूरत नहीं है, your you have to only learn the name of the rulers और name of the kings which rule at that point of time. Okay, from which Parmar ruler the suffix suffix जो अपने नाम के पीछे ये लोग शाह जोड़ने लग गए थे, जैसे आपने बहुत सारे नाम सुने होंगे, बलभद्र शाह, पृथ्वीपति शाह, महीपति शाह, मानवेंद्र शाह। तो ये शाह जो नाम जोड़ा है इन्होंने अपने पीछे, शाह जो टाइटल जोड़ा है, सफिक्स जोड़ा है, वो कब से स्टार्ट हुआ? वो स्टार्ट होता है बलभद्र शाह से। बलभद्र शाह से ये शाह की उपाधि इन्होंने अपने नाम के पीछे ये लोग जोड़ने लग गए थे। नेक्स्ट स्लाइड पे आते हैं। बिफोर द बलभद्र शाह सिर्फ़ एक ऐसे राजा थे कल्याण शाह जिन्होंने अपने नाम के पीछे शाह जोड़ा था। बलभद्र शाह से पहले अपने नाम के पीछे शाह जोड़ने वाले सबसे पहले सब उस पहले एक राजा थे कल्याण शाह। उनके बाद बलभद्र शाह के बाद से कंटिन्यूटी मेंटेन रहती है शाह जोड़ने की अपने नाम के पीछे। कौन से किस मुगल एम्परर के सोल्जर्स ने गढ़वाल पर अटैक किया था? शाहजहां ने। शाहजहां के सोल्जर्स ने गढ़वाल पर अटैक किया था और उस समय गढ़वाल को किसने बचाया था? रानी कर्णावती ने। रानी कर्णावती पृथ्वीपति शाह की मदर थी और वो उनकी प्रोटेक्ट्रेस थी, यानी कि वो उनको प्रोटेक्ट कर रही थी। वो अभी पृथ्वीपति शाह अपने पिताजी के मृत्यु के बाद बहुत ज़्यादा छोटे थे और गद्दी पे बैठ बैठ तो वो गए थे पर साम्राज्य को नहीं संभाल सकते थे। तो उस समय में, उस पीरियड तक जब तक वो बालिग होते, जब तक वो उस लायक होते कि वो पूरा रूल कर पाए अच्छे से, तो उनके प्रोटेक्ट्रेस, उनकी मदर बनी जिनका नाम था रानी कर्णावती। एंड ये बहुत फ़ेमस फ़ेमस एक महिला है हिस्ट्री ऑफ़ उत्तराखंड में। रानी कर्णावती किसकी माता है? पृथ्वीपति शाह की। इन्होंने क्या किया, जो सोल्जर्स थे शाहजहां के जो अटैक करने आए थे गढ़वाल एरिया में, उन्होंने क्या किया, उनकी नाकें कटवा दी, उनकी नाक कटवा दी, उनकी नाक को चॉप ऑफ़ करवा दिया। इसकी वजह से इनका नाम क्या रखा गया? नाक कटी रानी। अब किसी की नाक कटती है तो क्या होता है? बेइज्जती होती है। तो क्या हुआ, उनकी बहुत ज़्यादा इंसल्ट करके उनको यहाँ से भेजा और उनको बताया कि आइंदा कभी भी गढ़वाल पे या फिर उत्तराखंड पे अटैक करने के बारे में मत सोचना। तो इस समय इसलिए रानी कर्णावती को हम नाक कटी रानी के नाम से भी जानते हैं। बहुत सारे बहुत बार क्वेश्चंस मैंने पर्सनली देखे हैं कि नाक कटी रानी का संबंध किस नाम से है? रानी कर्णावती से। जो राजपुर, जो देहरादून में राजपुर एक एरिया है, राजपुर की कनाल किसने बनवाई थी? रानी कर्णावती ने बनवाई थी। Which Parmar gave the protection to Dara Shikoh son Suleiman Shikoh? किसने दारा शिकोह के जो बेटे थे सुलेमान शिको, उनको शरण दी थी, उनको आश्रय दिया था? पृथ्वीपति शाह ने। ओके, पृथ्वीपति शाह ने। Who gave the who have the title Garbh Bhanjan? Garbh Bhanjan का टाइटल किसके पास है? महीपति शाह के पास है।
ओके, किसके कोर्ट में नवरत्न रहते थे? जैसे कि अकबर के कोर्ट में थे। अब अकबर के कोर्ट में बहुत सारे नवरत्न रहते थे ना, नौ लोग, नौ इंपॉर्टेंट पीपल, नौ इंपॉर्टेंट पर्सन थे उनके, जो उनके बहुत क्लोज थे, जिनसे वो सलाह मशवरा लेते थे, जिनसे वो सब चीजों का बारे में डिस्कस करते थे। तो उन्हीं के जैसे अपने कोर्ट में नवरत्न किसने रखे थे? फतेह शाह ने। फतेह शाह ने अपने कोर्ट में उन्हीं के जैसे नवरत्न रखे थे। First attack by Gorkhas in Garhwal. Garhwal पे सबसे पहले गोरखाओं का अटैक कब होता है? 1791 में। पर इस समय क्या होता है कि गोरखा हार जाते हैं, गोरखा हार जाते हैं, अपना स्टैब्लिश, अपना क्या होता है, अपना साम्राज्य स्टैब्लिश नहीं कर पाते हैं गढ़वाल में, तो गोरखा डिफीट हो जाते हैं। गोरखा वोन ओवर गढ़वाल, गोरखा गढ़वाल के ऊपर विजय कब प्राप्त करते हैं? 1813 में। किसके रूल, 183 में, सॉरी 183 में किसके रूल के दौरान? किंग प्रद्युमन शाह। प्रद्युमन शाह के दौरान गोरखास 1803 में गढ़वाल पर जीत प्राप्त करते हैं। और उस समय गढ़वाल के साइड, गोरखाओं के साइड से कौन लड़ रहे थे? अमर सिंह थापा लड़ रहे थे और हस्ती दल चतुरिया लड़ रहे थे। ओके, ये दोनों नाम इंपॉर्टेंट है। गढ़वाल के साइड से इन्होंने फाइट किया था और सॉरी यार, I am so sorry guys, थोड़ा टंग स्लिप हो गया। गोरखाओं की साइड से हस्तीदल हस्तीदल चौरसिया और अमर सिंह थापा लड़ रहे थे और गढ़वाल की साइड से किंग प्रद्युमन शाह जो कि हार गए थे। बैटल ऑफ खुरबुरा होती है, बैटल ऑफ खुरबुरा होती है 14 में 1804 में, इसी स्टैब्लिशमेंट के लिए, मतलब गोरखाओं के इसी रूल पे बैटल होती है। उसके बाद गोरखाओं का रूल कंप्लीटली स्टैब्लिश हो जाता है गढ़वाल एरिया में। और इसमें जो परमार रूलर होते हैं प्रद्युमन शाह, वो मृत्यु को प्राप्त हो जाते हैं, यानी कि वो मर जाते हैं। Which Garhwal king asked the Britishers to send troops in order to fight Gorkha? किस गढ़वाल किंग ने, किस परमार रूलर ने गोरखाओं के खिलाफ ब्रिटिशर्स से हेल्प मांगी? सुदर्शन शाह ने। कब मांगी? अक्टूबर 1814 में। अक्टूबर 1814 में उन्होंने ब्रिटिशर्स से गढ़वाओं गोरखाओं के रूल के खिलाफ क्या मांगा? क्या मांगा? हेल्प मांगा। और यही इनकी सबसे बड़ी गलती हुई, क्योंकि जहां जहां ब्रिटिशर्स जिस जिसको हेल्प करते थे उनकी क्या नीति होती थी कि उनकी हेल्प करो और बदले में कुछ ना कुछ उनसे लो, और धीरे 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 लेते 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 वो पूरा ही हड़प लेते थे। तो यही गलती सुदर्शन शाह ने भी करी। सुदर्शन शाह ने गोरखाओं के खिलाफ उनसे हेल्प तो मांगी 1814 में। उस समय लॉर्ड हेस्टिंग्स गवर्नर जनरल थे। लॉर्ड हेस्टिंग्स ने गोरखाओं के खिलाफ हेल्प हेल्प प्रोवाइड की गढ़वाल को। गोरखा रूल एंड होता है गढ़वाल में by the help of the Britishers. ठीक है, ब्रिटिशर्स गढ़वाल का more than half area occupy कर लेते हैं सुदर्शन शाह से। इस हेल्प के बदले में सुदर्शन शाह को कितनी बड़ी कीमत चुकानी पड़ी, आप देख रहे हैं यहाँ पे कि more than half of the Garhwal is occupied by Britishers.
After more than the after more than area came under the control of Britishers और जब ब्रिटिशर्स के अंदर बहुत सारा एरिया आ गया तो सुदर्शन शाह ने अपनी कैपिटल श्रीनगर से शिफ्ट करके टिहरी कर दी। और जब तक इस ट्री अब ये टिहरी प्रेसिडेंसी स्टेट बन जाएगा और जब तक इस टिहरी का जो एक मिलन है वो उत्तर प्रदेश में नहीं होता वन अगस्त 1949 में, तब तक इनकी कैपिटल टिहरी गढ़वाल ही रहती है। सुदर्शन शाह से पहले इनकी कैपिटल श्रीनगर थी, पर श्रीनगर या फिर गढ़वाल के बहुत सारे एरियाज पे ब्रिटिशर्स ने अपना कंट्रोल कर लिया था। तो उसके बाद सुदर्शन शाह ने अपनी कैपिटल श्रीनगर से टिहरी शिफ्ट कर ली थी 1815 में। गढ़वाल को गोरखाओं से फ्री करवाने के बाद ब्रिटिशर्स ने कुमाऊं को भी गोरखाओं से फ्री करवाया अप्रैल 1850 में। अप्रैल 1850 में ब्रिटिशर्स ने गोरखाओं को हराया अंडर दी कर्नल गार्डनर और उसके बाद गोरखाओं के साथ, गोरखाओं के लीडर के साथ, अमर सिंह थापा के साथ एक ट्रीटी साइन होती है जिसका नाम होता है ट्रीटी ऑफ सगौली। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है UKPSC का और यूके ट्रिपल एससी का बहुत ज्यादा आ, क्या कहें पसंदीदा क्वेश्चन है, बहुत ज्यादा फेवरेट क्वेश्चन है। ट्रीटी ऑफ सगौली 28 अप्रैल 1850 को साइन होती है, 1815 को साइन होती है। इसमें आपको हमेशा दो डेट देखने मिलेंगी, 1815 और 1816। तो क्या होता है ना कि ट्रीटी ऑफ सगौली साइन तो 28 अप्रैल 1815 को हो जाती है, साइन करने की डेट है ये, पर ट्रीटी लागू नहीं हो पाती। लागू इसलिए नहीं हो पाती क्योंकि क्योंकि ट्रीटी साइन करने के बाद भी जो गो, जो गोरखा की गवर्नमेंट थी नेपाल में, जो नेपाल में गोरखा गवर्नमेंट थी, उन्होंने इस ट्रीटी को मानने से इनकार कर दिया था। ट्रीटी साइन तो हो गई पर उन्होंने मानने से इनकार कर दिया, यानी कि ट्रीटी अभी फॉलो नहीं हुई है। तो ट्रीटी को वायलेट किया इन लोगों ने, ट्रीटी को क्या करा, नजरअंदाज किया, ट्रीटी को आ, आ, मतलब क्या करा, उसके रूल्स को ब्रेक किया। तो ब्रिटिशर्स ने फरवरी 1860 में बुरी तरीके से गोरखाओं को हराया और तब उनको उन्होंने हारने के बाद इस ट्रीटी को एक्सेप्ट किया मार्च 1816 में। यानी कि अगर पूछा जाए in which year the treaty of Sugauli signed by the Britishers and the Gorkha government, your answer should be April 1815। But when the question is asked at which time और किस डेट पे ये ट्रीटी लागू हुई थी, गोरखाओं ने इसे एक्सेप्ट किया था इन मार्च 1816। ओके, जो गोरखाओं का रूल था कुमाऊं और गढ़वाल में, उसे किस नाम से जानते हैं? गोरख्याली। गोरख्याली जो गोरखाओं का टायरनी रूल था, tyrannical Gorkhas rule in Kumaon and Garhwal was referred by the name Gorkhyali. Tyrannical यानी कि बहुत ज्यादा आ, क्या बोले उसे, आ, बहुत ज्यादा आ, मतलब खराब रूल जिसमें बहुत ज्यादा लोगों को परेशान करते थे, बहुत ज्यादा उनको प्रताड़ित करते थे, शोषण करते थे, बहुत ज्यादा खराब मतलब लोगों को बहुत ज्यादा दुख दर्द देते थे। तो यही कह सकते हैं टायरेनिकल गोरखा रूल को कुमाऊं और गढ़वाल में किस नाम से जानते हैं? गोरख्याली के नाम से जानते हैं। गोरखा रूल में गोरखा रूल गढ़वाल में रहा पच्चीस ट्वेंटी फाइव ईयर्स तक, फ्रॉम 1790 टू 1815, और गोरखा रूल गढ़वाल में रहा 10.5 ईयर्स तक फ्रॉम 1803 Okay, after the battle of Khurbura, Khurbura की बैटल होती है, उसके बाद कंप्लीटली स्टैब्लिश हो जाता है गोरखा का रूल गढ़वाल में अप टू 1814। प्रिंसली स्टेट टिहरी को as a princely state accept किया गया, ठीक है। सारे के सारे उत्तराखंड को यूनाइटेड प्रोविंस में मर्ज कर दिया गया, बस प्रिंसली स्टेट को छोड़कर, except princely state. Sorry guys, यहाँ पे दूसरा वाला एक्सेप्ट आएगा, यहाँ पे E X C E P T वाला एक्सेप्ट आएगा। ओके, प्रिंसली स्टेट को छोड़कर, टिहरी प्रिंसली स्टेट को छोड़कर पूरा का पूरा उत्तराखंड यूनाइटेड प्रोविंस यानी कि उत्तर प्रदेश वाले पार्ट में मर्ज कर दिया जाता है। और फर्स्ट गवर्नर कौन बनते हैं इस एरिया के? Colonel Gardiner. कर्नल गार्डनर मई 1815 में फर्स्ट गवर्नर, अ, अपॉइंट होते हैं इस एरिया के। ब्रिटिश उत्तराखंड को, ब्रिटिश जो उत्तराखंड है उसको मर्ज कर दिया आगरा एंड अवध प्रोविंस में 1902 में। Okay, next slide. So, uh, from this video this is all about from my side. Parmar rule के बारे में इतना ही है। ये वन लाइनर्स क्वेश्चन है, इसके डिस्क्रिप्शन वीडियोस भी मैं आगे धीरे-धीरे लेकर के लेके आऊँगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट वन लाइनर्स है, इसमें से डायरेक्ट आपको क्वेश्चन बहुत सारे देखने के लिए मिल जाएँगे। आप इसे निश्चिंत होकर लर्न कर लीजिए, याद कर लीजिए, and it, and it is on, on me. आप मेरे पे विश्वास करके इसको लर्न कर सकते हैं, बिकॉज अपने एक्सपीरियंस से मैं बोल रही हूँ कि इनमें से काफी क्वेश्चंस एग्जाम्स में डायरेक्टली देखे जाते हैं। And thank you guys from my side. Please do like, subscribe and share my channel for more such videos. मैं आप पूरे पूरे आपके साथ आपके प्रिपरेशन के दौरान रहूँगी और मैं पूरी कोशिश करूँगी कि आपको each and everything from the Uttarakhand perspective, Uttarakhand की सारी की सारी प्रिपरेशन आप मुझ पर छोड़ दीजिए, मैं आपकी सारी प्रिपरेशन करवा दूँगी। And thank you for being here. Bye bye, see you in the next video.